नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास मिंत्रा से मंगाया गया एक और प्रोडक्ट है। ये एक पूमा का ब्लैक शू है। तो चलिए इसकी UNBOXING हम लोग करते हैं। तो इस तरह का आपको देख सकते हैं, मिंत्रा ने इस बार यूज किया है कागज़। ये कभी-कभी प्लास्टिक में भेजते हैं, कभी-कभी कागज़ में भेजते हैं, तो अच्छी बात है। रिसाइकलेबल मटेरियल है, आराम से, प्लास्टिक नहीं है तो पॉल्यूशन नहीं होगा। तो एक साइड इसको रखते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस तरह का हमको डब्बा मिल जाता है। डब्बे की हालत कुछ कुछ ख़राब ही है, एक तरह से कह सकते हैं कि इधर फट ही गया है। तो ये और एक डब्बे के भीतर यदि होता तो बहुत अच्छा रहता, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अमेजन वाले जो हैं जिस तरह देते हैं उस तरह दिया रहता तो ज़्यादा अच्छा रहता। तो आप यदि डब्बे को कलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए तो ये बड़ी दिक्कत की बात है, क्योंकि इस डब्बे का कलेक्टेबल ये नहीं लग रहा है। तो उसको कंपनी को ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आदमी जब इतने महंगे जूते खरीदते हैं सात आठ हज़ार दस हज़ार के, तो वो डब्बे भी कलेक्ट करना चाहेंगे। तो इस पर कंपनी को ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ये जो है हमारे पास है, ये राल्फ सैमसन मिड शू है। ये मैंने आठ साइज का मंगाया है, यानी छब्बीस दशमलव दो, twenty six point two, twenty six point two size जो है ये फिट होता है अच्छे से। तो आप अपना नाप ले लें और साइज चार्ट से इसको देख लें। तो चलिए इसकी एक तरफ देखते हैं। यहाँ पर आर्टिकल नंबर, क्वांटिटी, पेयर जो दिया हुआ है, इसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस जो है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। तो ये डिस्काउंट में आपको साढ़े पाँच हज़ार तक में आपको आसानी से अभी फ़िलहाल मिल जाते हैं। और पूमा की वेबसाइट में जो है इक्यावन सौ बावन सौ मिलते हैं, लेकिन वहाँ साइज अवेलेबल नहीं रहता है। तो हो सकता है आगे जाके फिर कभी ज़्यादा डिस्काउंट हो, लेकिन अभी फ़िलहाल ये पाँच से साढ़े पाँच हज़ार के भीतर आपको मिल जाएगा। तो चलिए इसको डब्बे को फिर से अच्छी तरह से खोल के देखते हैं। तो इस तरह का हमें कागज़ में ढका हुआ ये मिलता है। इस डब्बे को, डब्बे में आप यहाँ देख सकते हैं ग्रीन रंग का डब्बा है, पूमा की यहाँ ब्रांडिंग मिलेगी। और पीछे भी थोड़ा दिखा देता हूँ। इस तरह आपको जो है साइज चार्ट आपको मिल जाएगा। तो ये इस तरह का हमारे पास जो है ये जूता हमें मिलता है। इसके भीतर के जो हैं जो कागज़ दिए हुए हैं ताकि शिपिंग के दौरान कोई दिक्कत ना हो, उसको हटा लेता हूँ। और एक कागज़ है, इसे भी हटा लिया। तो हमारे पास देख सकते हैं इस प्रकार का शूज़ जो है हमें मिलता है। ध्यान से आप देख सकते हैं। इसको मैं चारों तरफ से दिखा देता हूँ।
इस तरह का जो है आपको जूता देखने को मिलता है। तो चलिए इसके फीचर्स थोड़ा मैं बता देता हूँ। तो ये जो है आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है राल्फ सैमसन। तो राल्फ सैमसन कौन थे? ये एक बास्केटबॉल प्लेयर थे। तो एटीज़ में जो है ये बहुत ही अच्छे बास्केटबॉल प्लेयर जो है रह चुके हैं, ये रिटायर हो चुके हैं। तो पुमा जूते को जो है इन्होंने बास्केटबॉल में, खेल में पुमा का जूते जो है इनको बहुत ऊंचाई तक उन्होंने पहुंचाया। यानी प्रत्येक कंपनी अपनी ब्रांडिंग करती है तो जो खिलाड़ी ज़्यादा यदि जीतता है और उस जूते को पहनना रहता है तो उस जूते कंपनी का नाम हो जाता है। तो पुमा को इन्होंने बहुत ऊंचाई तक इसको पहुंचाया। तो पुमा ने क्या किया, उनको चूँकि लीजेंड है उनको ध्यान में रखकर उनके सम्मान में जो है ये जूता तैयार किया। ये एक तरह से बास्केटबॉल शू है। आपको लगेगा कि इस तरह का बास्केटबॉल शू तो आजकल देखने को नहीं मिलता है। नाइकी के जो बास्केटबॉल शू रहते हैं वो अलग तरह का रहते हैं, लेकिन चूँकि क्लासिक डिजाइन है, क्लासिक डिजाइन है, उस समय इसी तरह के बास्केटबॉल शूज़ जो है रहते थे, तो उसी को अभी नए तरीके से इसको उन्होंने इसके सम्मान में ये निकाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मिड एंकल जो है ये है, लेकिन आपको हाई टॉप जैसा ही महसूस होगा, लेकिन ये मिड एंकल है। तो मिड हाइट इसका कंस्ट्रक्शन आपको मिलेगा, बहुत ही लाइट वेट जो है डिजाइन आपको मिलेगा। और यहाँ पर आप सबसे अच्छी बात है यहाँ के राल्फ सैमसन का आपको हैंड रिटन सिग्नेचर जो है, हैंड रिटन तो नहीं है, प्रिंट है, लेकिन उन्हीं के हस्ताक्षर जो है, नाम प्रिंट नहीं है, उनका सिग्नेचर जो जैसा होता था वैसे ही आपको प्रिंट यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर अभी आपको पूमा की गोल्डन कलर में देख लीजिए, गोल्डन कलर में ब्रांडिंग मिलेगी, पीछे में भी पूमा की गोल्डन कलर में आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी। तो इसका मतलब वो 80 में लगभग 30 साल बाद जो है पूमा कंपनी ने जो है इनका ओनर में जो है ये जूता जो है निकाला। तो ये पेयर ऑफ ब्लैक शूज़ है हमारे पास, मिड टॉप की स्टाइलिंग इसकी है, लेस अप है, यहाँ पर देख सकते हैं लेस वाला डिजाइन है और राल्फ सैमसन यहाँ लिखा हुआ है। और ये जो पूरा क्वालिटी मटेरियल है ये आपका लेदर का मटेरियल है, लेकिन आगे में जो है इस जगह पे देख सकते हैं ये लेदर है और ये आगे में जो है थोड़ा सा दिया हुआ है पार्ट, यानी यहाँ से लेके इस जगह का जो पार्ट दिया हुआ है ये वाला हिस्सा छोटा सा, ये जो है आपका सिंथेटिक लेदर है, यानी पीयू लेदर होगा। तो आपको देख सकते हैं लेज कंस्ट्रक्शन, लेस कंस्ट्रक्शन जो है यहाँ अपर तक है, आप देख सकते हैं पूरा अपर तक आपको लेस कंस्ट्रक्शन मिलेगा। और ये जो है रबर सोल, आप सोल को दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ <clears throat> टेक्सचर्ड आपको रबर सोल जो है आपको मिल जाता है। ट्रैक्शन के लिए बहुत ही अच्छा, आपको ग्रिप के लिए देख सकते हैं, ग्रिप के लिए बहुत ही अच्छा है।
और यहाँ पर एक देख सकते हैं, यहाँ पर जो है दिया हुआ है पाँच छः सिलाई करके इसको जो है एक लेदर का एक हल्का सा ऑफ वाइट कलर का जो है एक स्टिचिंग के साथ जो है एक अलग पार्ट आपका दिया हुआ है। और यहाँ आपको गोल्ड कलर का मिल जाएगा, यहाँ भी वाइट कलर का आपको डिज़ाइन जो मिल जाएगा। और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर भी आपको पूमा की ब्रांडिंग सॉकवेज नाम से आपको ब्रांडिंग भी पूमा की मिल जाएगी। और ये भी जो सोल है इसका ये वाला भाग जो है मिड सोल, ये वाला हिस्सा भी जो है ये टेक्सचर है, आप देख सकते हैं टेक्सचर्ड है। तो बहुत ही बढ़िया शूज़ इसके जो है सफ़ेद वाले वेरिएंट भी बहुत आपको पसंद आएंगे, लेकिन सफ़ेद वाले को मेंटेन करना बहुत दिक्कत हो जाता है। मैंने नाइकी के मेरे पास सफ़ेद शू हैं तो इस कारण मैंने जो है इसको ब्लैक कलर को लिया। ब्लैक कलर इसको आप लाइट कलर के साथ जीन्स के साथ यदि पहने तो बहुत ही बढ़िया लगेगा, और चाहे तो आप फुल ब्लैक का आप ड्रेसअप होना चाहते हैं तो भी ये आपको बढ़िया लगेगा। तो खूब सुंदर आपको ये जूता आपको पाँच हज़ार या साढ़े पाँच हज़ार में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे मिंत्रा पर आसानी से परचेज कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर अगले वीडियो में हम किसी और एक नए प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे, उसकी UNBOXING और REVIEW करेंगे। तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को यदि अच्छा लगता है तो इसे ज़रूर लाइक करें, और कमेंट में यदि आप जानना चाहते हैं या फिर आपको कौन से जूते पसंद हैं तो मैं आपको सिलेक्ट करके भी बता सकता हूं। मैं मैसेज का रिप्लाई बहुत ही जल्दी करता हूं, तो आप चाहें तो मुझसे पूछ सकते हैं कि कौन सा आपको अच्छा लगेगा, किस ओकेजन के लिए चाहिए, मैं जवाब देने के लिए हमेशा तैयार हूँ। तो धन्यवाद, फिर से हम मिलते हैं किसी अगले प्रोडक्ट को लेकर। जय हिंद, जय भारत।